हेलो दोस्तों, मैं मनीष पांडे। मैं आज इस वीडियो में आपको jio का एक अभी जो न्यूज आया है रिसेंटली, jio एक लैपटॉप लॉन्च करने वाला है बहुत जल्द। सो, मैं इस वीडियो में आपको पूरा इसके बारे में डिटेल बताऊंगा कि क्या है उस jio का जो लैपटॉप आने है उसका नाम क्या होगा, उसमें कितनी रैम होगी, कितना प्राइस होगा, उसका क्या उसमें विशेषताएं हैं, क्या-क्या चीज़ आप किसके लिए वो लैपटॉप है, मैं आपको बताऊंगा। Complete description and complete features, क्या प्राइस, सब कुछ मैं यहाँ बताऊंगा। सो, आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। लेकिन उसके पहले आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको पहले बताता हूँ, बहुत जल्द jio laptop launch करने वाला है जिसका नाम होगा jio book, ठीक है। सो मार्केट में अभी जो इसका न्यूज आया है, पता चल रहा है कि jio इसको बहुत जल्दी लॉन्च करेगा एंड इसका नाम होगा jio book एंड इसकी लॉन्च करने की तैयारी पूरा जोर शोर से चल रहा है। एंड then इसकी कीमत के बारे में अगर मैं बताऊं तो आपको ये लैपटॉप दस हज़ार से अंदर में मिल जाएगा। आपको अगर याद होगा बहुत पहले around eight, eight years back Aakash का भी एक ऐसा ही कुछ टैबलेट you know launch हुआ था जो you know ज़्यादातर स्टूडेंट्स उसको परचेस करते थे, टैबलेट टाइप का। Same I think you know ऐसा ही कुछ jio लेके आया है जिसका नाम है jio book। इसमें आपको कनेक्टिविटी, अगर आप मैं इसका बात करूँ तो इसमें आपको 4G कनेक्टिविटी मिलेगा एंड, एंड देन इसमें जो android होगा वो भी you know Jio OS type का ऐसा कुछ उसका नाम होगा। बट इसमें एक मेन जो you know important चीज़ है, जैसे आपने देखा होगा हम jio की जितनी भी एप्लीकेशंस हैं वो हम सिर्फ अभी मोबाइल में यूज कर पा रहे हैं। अगर आपको Jio TV and Jio cinema ऐसा कुछ अगर आपको ब्राउजर में ओपन करना है तो आप उसको यूज नहीं कर पाओगे लैपटॉप में, ठीक है। लेकिन ये जो jio book है, जो jio laptop आ रहा है, इसमें आपको वो सभी ऐप्स जो jio के का है वो सभी ऐप्स सपोर्ट करेगा, आप उसको वहां पे इंस्टॉल कर सकते हैं। एंड आई थिंक सभी कुछ ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होगा उस you know उस लैपटॉप में। एंड आप jio टीवी अपने उस लैपटॉप में देख सकते हैं, Jio cinema and all this things, right. इसको लॉन्च करने का जो न्यूज़ में आ रहा है वो है अराउंड आपको जून 2021, मतलब इसी साल में ये लैपटॉप लॉन्च होगा। एंड, uh, न्यूज़ के हिसाब से कुछ पता चला है कि ये, uh, रिलायंस ने एक, uh, चाइनीज कंपनी जो ब्लू बैंक कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है उनके साथ इन लोगों ने साझेदारी किया है और फिर उनके हिसाब से कुछ ये लोग बनाएंगे। ये जो लैपटॉप है बेसिकली आपने जो jio का फ़ोन देखा है, सो ये एक फ़ोन है, बेसिक फ़ोन, या आप देखते हैं जो jio का जो एडवांस वाला जो फ़ोन है थोड़ा सा महंगे वाला, सो एक ये फ़ोन है। एंड देन ये jio का जो लैपटॉप आ रहा है jio book, ये थोड़ा सा मतलब समझ लीजिए दस हज़ार का लैपटॉप है तो बस उसी का एक स्क्रीन you know बड़ा सा स्क्रीन है एंड देन थोड़ा बहुत फीचर्स आ जाएगा।
जो ज़्यादा हाई लेवल्स का एप्लीकेशंस नहीं यूज करते अपने सिस्टम पे। इट मीन्स अगर आप स्टूडेंट्स, मतलब ये नहीं कि आप कोडिंग्स यूज कर रहे हैं, आप वेबसाइट बना रहे हैं, तो उस तरह का नहीं, लेकिन अगर आप छोटे-मोटे you know अभी आप लर्निंग कर रहे हैं तो आपको वहाँ पे you know browsing आप कर सकते हैं, इंटरनेट सर्फिंग कर सकते हैं, वहाँ पे आप कुछ एप्लीकेशन जो होगा आप उसको इंस्टॉल कर सकते हैं, फोटो वोटो यूज कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। इसका जो रिजोल्यूशन होगा वो अराउंड 720 पिक्सल के हिसाब से होगा। नाउ इसमें स्नैपड्रैगन 665 प्रोसेसर आपको मिलेगा, इसमें देखने को मिल सकता है आपको, एंड इसमें 4G सपोर्ट करेगा। इसमें आपको टू जी बी रैम मिलेगा जो कि L P D D R four X RAM के साथ थर्टी टू जी बी के स्टोरेज मिलेगी। सो आप इसमें अंदाज़ा लगा सकते हैं कि थर्टी टू जी बी आपका you know storage है, सो उससे आप क्या कर सकते हैं, ठीक है। सो आपको इतना पता है कि ये you know नॉर्मल जो हम यूज करते हैं उस तरह का लैपटॉप हमारे यूज के हिसाब से नहीं है, ये आप नॉर्मल tab के हिसाब से इसको यूज में ले सकते हैं, ठीक है। नाउ इसमें आपको मिलेगा Jio store, Jio Meet, Jio pages and you know I believe इसमें jio की जितनी एप्लीकेशंस है वो मिलेंगी, and then you know Bluetooth, WiFi, dual band WiFi like that. So आपको ये सभी चीज़ें इस मिनी लैपटॉप में मिलेगा। हाँ जी, इसको आप बोल सकते हैं ये मिनी लैपटॉप है। इससे आप ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि मुझे मैं इसमें, अ, गेम्स, अ, खेल सकता हूँ। हो सकता है आप गेम खेलने जाओ, दो जी बी रैम है इसमें तो हैंग हो जाएगा, राइट। सो आपको गेम के लिए नहीं है, ये आपके घर पे जो बच्चे हैं उनके लिए है। आप कुछ कुछ उसमें वो बच्चे सीख पाते हैं। स्कूल ज्वाइन जो ऑनलाइन हो रहा है उसमें जियो मीट से आप आपके बच्चे ऑनलाइन वहाँ से जियो मीट से स्कूल का जो भी क्लासेस ऑनलाइन क्लासेस चल रहा है वो अटेंड कर पाएंगे। एंड इसमें एक और मॉडल है जो कि आपको फोर जी बी रैम के साथ में सिक्सटी फोर जी बी के स्टोरेज आपको मिलेगा। हो सकता है उसका कुछ अलग प्राइस हो, जैसे मार्केट में आएगा तो प्राइस का खुलासा हो जाएगा। सो, ये 2021 में लॉन्च हो जाएगा एंड लॉन्च होने के बाद हो सकता है आपको you know year and में आपको लैपटॉप अवेलेबल हो जाए। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा and share and please subscribe this channel. Thank you so much guys, thank you so much and bye.